Hi guys, welcome back to another video of Accounts Adda. आज हम बात कर रहे हैं न्यूमेरिकल पोर्शन की। आप लोगों की बहुत रिक्वायरमेंट आई थी सर न्यूमेरिकल। तो पिछली वीडियो को हमने जहां पर एंड किया था वो है ये वाली स्लाइड, ठीक है। पिछली वीडियो के अंदर हम लोगों ने ये सब पढ़ लिया था, थोड़ा सा प्रैक्टिकल का करने के लिए जो तरीका यूज आता है वो यू तरीका हमने सीख लिया था। IOD interest on drawing regular and irregular basis पे किस प्रकार से कैलकुलेट की जाती है वो हमने समझ लिया था। आज इससे रिलेटेड काफी सारे क्वेश्चन करेंगे। हमारे पास पुस्तक है, पुस्तक का नाम है ts grewal, ठीक है। नया एडिशन ts grewal का हम लेकर आए हैं आप सभी के लिए। तो चलिए करते हैं कुछ क्वेश्चन। जिन लोगों के पास और नया एडिशन है या पुराना एडिशन है उनको डरने की कोई भी जरूरत नहीं है, क्योंकि हम यहाँ पर क्वेश्चन रीड करेंगे और फिर आप लोगों के सामने क्वेश्चन को रखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं एंड लेट्स गेट स्टार्टेड, ठीक है। अब शुरू करने से पहले एक बहुत ही छोटी चीज है जिसको आपको याद रखना है। वो चीज मैं यहां पर लिखे देता हूं, उस चीज को ध्यान से समझ लेना, ठीक है। वो चीज है if the date of drawing is not given. अगर कभी क्वेश्चन में आपको यह बोल दिया गया कि एक्स ने जो है 10,000 की ड्राइंग करी है, ये ही नहीं बताया कि उसने ड्राइंग करी कब है, तो उस कंडीशन में आप इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट करोगे? हाउ? ठीक है, हमको रेट मान लेते मान लेते 10% पर एनम गिवन है। अब फॉर्मूला तो हमारा क्या होता है, amount into rate upon 100 into time by 12, ये हमारा फॉर्मूला होता है। इस कंडीशन में हमें यही नहीं पता कि इसने ड्राइंग कब निकाली, रेट क्या, डेट नहीं पता है, तो हम रेट ढूंढते हैं। क्या बोला मैंने, जब interest on drawing की डेट नहीं पता है तो हम रेट ढूंढते हैं। When you are not familiar with the date, find out the rate. समझ में आया? हम क्या करेंगे, इस रेट को पकड़ेंगे। ध्यान से सुनना, अगर इस रेट के आगे पर एनम वर्ड लिखा हुआ है, समझो दो कंडीशन बोली मैंने, पहली कंडीशन डेट नॉट गिवन, ये नेसेसरी कंडीशन है, इसके बिना काम नहीं होगा, ये नेसेसरी है, ठीक है। अगर डेट गिवन होगी तो हम उसी प्रकार से करेंगे जिस प्रकार से करते आ रहे हैं, पर अगर डेट गिवन नहीं है तो हम ढूंढेंगे रेट। रेट के आगे अगर पर एनम वर्ड लिखा हुआ है तो we will calculate it for 6 month. हम कितने महीने का कैलकुलेट करेंगे, 6 महीने का एवरेज बेसिस पे इंटरेस्ट अपन कैलकुलेट करेंगे। और अगर क्वेश्चन में आपको गिवन है रेट 10% पर एनम वर्ड नहीं लिखा हुआ है तो आप टाइम को कंसीडर नहीं करेंगे। तो एग्जाम्पल लें, एग्जाम्पल लेके समझो। देखो एग्जाम्पल लेके समझते हैं, क्वेश्चन लेते हैं, यही क्वेश्चन ले लेते हैं, मान लो इसी प्रकार का क्वेश्चन है, इसी क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं, ठीक है। केस वन केस टू बना के करते हैं और देखते हैं किस प्रकार से क्वेश्चन यहाँ पर सॉल्व हो रहा है। एक्स ने दस हजार की ड्राइंग करी है, केस नंबर वन बनता है, रेट आपको क्वेश्चन में गिवन है दस परसेंट और दूसरे क्वेश्चन मतलब दूसरे पार्ट में हमें गिवन है रेट टेन परसेंट पर एनम। जब पर एनम नहीं है और डेट भी नहीं है तो हम लिखेंगे टेन थाउजेंड का दस परसेंट निकाला, ये हो गया एक हजार रुपए, that is your IOD, interest on drawing. You don't have to go through any other thing, ठीक है। और जब आपको पर एनम वर्ड गिवन है और डेट नहीं गिवन है, डेट नहीं गिवन होगी तब ढूंढेंगे, ध्यान रखना। दस परसेंट और पर एनम गिवन है, इसलिए एवरेज बेसिस का छह महीने अपन ने यहाँ पर लिख दिया, that would be five hundred rupees, that is your IOD. यहाँ पर क्लियर समझ में आ गया? ये बहुत छोटी चीज है जो एक नंबर आप लोगों को दिला देती है। आपका जो पहला क्वेश्चन है इसमें interest on drawing का Ram and Mohan two partner drew personal use वाला, वो इसी कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस्ड है, ठीक है। तो चलो देखते हैं और कुछ क्वेश्चन करने का यहां पर प्रयास करते हैं। हाँ भाई क्या है बोझा, देखो सबसे पहला क्वेश्चन ही हम उठाते हैं। क्वेश्चन है कि Ram and Mohan are partner, Ram and Mohan are partner, अच्छी बात है, राम और मोहन दो पार्टनर हैं ऑफ द फर्म, ठीक है। Withdrew for their personal use one lakh twenty thousand, इसने एक लाख बीस हजार रुपए निकाले हैं और इसने निकाले हैं अस्सी हजार रुपए। अच्छी बात है सर, ठीक है। Interest is chargeable, IOD is chargeable at the rate six percent per annum. What is the amount of interest chargeable for each person? हर व्यक्ति के लिए कितना ब्याज बनता है? तो सबसे पहली चीज यहां पर डेट नहीं गिवन है, तो क्या ढूंढो, रेट ढूंढो। डेट नहीं गिवन तो रेट ढूंढी। पर एनम मतलब कितने महीने का, छह महीने का। तो पहले हम राम का निकाल रहे, मोहन आप निकाल लेना, मोहन ही है ना, हाँ। छह परसेंट इंटू छह बाय बारह, क्योंकि पर एनम वर्ड गिवन है। एक दो एक दो, ठीक है, ये बारह से बारह लो तो सौ इंटू छत्तीस that is equal to छत्तीस सौ रुपये का आईओडी लग जाएगा, जो कि आपका कहाँ चला जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन के अंदर चला जाएगा, क्रेडिट साइड के अंदर। लिखते चलो, पूरा तामझाम दे दिया मैंने, ठीक है। सिमिलरली मोहन का भी आप इसी प्रकार से निकाल लेंगे, ठीक है। छापो, अगला क्वेश्चन करें, चलो अगला क्वेश्चन करते हैं ब्रिज मोहन वाला। ओए हो, ब्रिज एंड मोहन, क्या बात है। देखो यहां पर अगला प्रश्न हम करते हैं ब्रिज एंड मोहन के नाम का। तो ब्रिज एंड मोहन का क्वेश्चन क्या कहता है, Brij and Mohan are partner, Brij and Mohan are partner in the firm. Question read करो, ठीक है। They withdrew forty eight thousand and 36,000, इन दोनों ने एक ने 48,000 एक ने 36,000 पूरे साल में निकाले हैं रेस्पेक्टिवली ड्यूरिंग। पूरा क्वेश्चन रीड कर रहा हूं मैं, ध्यान समझना। Brij and Mohan are partner in a firm, they withdrew 48,000 and 36,000 respectively during the year evenly in the middle of every month. कब निकाले हैं? मिडिल ऑफ एवरी मंथ, हर महीने के मिडिल में निकाले इन्होंने पैसे। और टोटल जो पैसे निकाले इसने टोटल 48,000 रुपए, इसने टोटल 36,000 रुपए निकाले हैं। According to partnership deed interest on drawing is chargeable at the rate 10% per annum. IOD कितना चार्ज करना है? 10% पर एनम। यहां तक कोई दिक्कत किसी को समझो। अब पहली चीज पर मिडिल के अंदर निकाला है हर महीने, तो अपना फॉर्मूला लगेगा रेगुलर बेसिस वाला। क्या फॉर्मूला है? टोटल ड्राइंग इनटू रेट बटा सौ इंटू एवरेज टाइम अपॉन 12। जिन लोगों को समझ में नहीं आ रहा बेटा पिछली वीडियो नहीं देखी तूने, इधर देखो हमारा यहाँ पर टोटल ड्राइंग इसने बोल दिया पूरे साल में 48,000 निकाले हैं, पूरे साल में 48 निकाले हैं, पर महीने का नहीं दिया इसने, पूरे साल का दिया है। तो हम यहाँ लिखेंगे 48,000 इंटू 10 अपॉन 100 इंटू, ठीक है, एवरेज टाइम महीने के मिडिल के अंदर, हर महीने, महीने के मिडिल के अंदर हर महीने कितना हो गया? 6। कैलकुलेट करा था अपन ने, पिछली वीडियो देखना सारे के सारे, छह बाय बारह। ये न्यूमेरिकल है, इस वीडियो के अंदर हम न्यूमेरिकल करते हैं, पिछली वीडियो के अंदर हम थ्योरी करते हैं, ताकि आप सभी लोग समझ पाए, ध्यान में आ पाए। 2400 रुपए क्या हो गया आपके ब्रिज का इंटरेस्ट हो गया। क्या हो गया? 2400 रुपए आपके ब्रिज का इंटरेस्ट हो गया। लिख लो भाई, ठीक है, क्लियर हो गया। चलो आगे बढ़े, दो क्वेश्चन और करेंगे फिर आज की कक्षा को पूर्ण विराम दे देंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या कहता है? A and B are partner sharing profit and loss equally. A और बी पार्टनर है, प्रॉफिट एंड लॉस इक्वली यहां पर बांट रहे हैं। जब भी कोई क्वेश्चन देखो इस प्रकार से नोट्स बना लिया करो, बहुत काम रहता है, ठीक है। A withdraw 4000 in the beginning of every month for 6 month, ठीक है। ए ने 4000 रुपए beginning of every month for 6 month, 6 महीने के लिए हर महीने की शुरुआत में निकाले हैं। कितने? हर महीने 4, तो 6 महीने के कितने हो गए आप सभी निकाल सकते हैं, ठीक है। अगला ही क्वेश्चन है इसका, calculate interest on drawing at the rate 5% per annum.
यहां पे आप पर एनम से कोई लेना देना नहीं है क्योंकि हमें टाइम दे दिया गया है, ठीक है। सबसे पहली चीज हमारा फॉर्मूला लगेगा total drawing into rate upon 100 into average time upon 12। Total drawing 4000 रुपए हर महीने की पहली तारीख को, तो 6 महीने के कितने हो गए, 4000 इंटू छह इज इक्वल टू चौबीस हजार रुपए। रेट कितनी है भाई, 5%। टाइम कितना है भाई, 6 महीने का। In the beginning of every month 3.5, beginning है मिडिल है, बिगिनिंग है, 3.5 upon 12, you just have to solve it, ठीक है। ये हमने करा, ये हो गया चौबीस हजार, चौबीस हजार था और ये 24,000 को हमने काटा तो ये हो गया 2,000, ठीक है। हम्म। मैंने कैलकुलेशन अपने हिसाब से करी है, बुरा मत मानना कोई भी। 3.5 पॉइंट हटाया, नीचे जीरो, इससे ये गया 350 का आपका आएगा interest on drawing. कैलकुलेट करो भाई, देखो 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 देखो, हाय हाय क्या बात है, शाबाशी, ठीक है। आगे बढ़े, आगे देखो इसका अगला ही प्रश्न कर लेते हैं, आंसर आ जाएगा। क्वार्टर का क्वेश्चन गिवन है, ठीक है। हाँ तेरे मैकडोवल का ही है, निकल निकल, आ जाओ आगे। आगे देखो, one of the partners in the partnership firm had withdrawn withdrawn 9000 rupees at the end of each quarter, her quarter के एंड के अंदर, ठीक है, खत्म होते हैं क्वार्टर वैसे ही, ओके, थ्रू आउट द ईयर, पूरे साल हमें यहां पर निकालना है। Calculate interest on drawing at the rate 6% per annum, अच्छी बात है। 9000 रुपए हर क्वार्टर के एंड में, क्वार्टर कितने होते हैं, 4, तो टोटल ड्राइंग कितनी हो गई, 9000 इंटू चार, नौ चौक छत्तीस हजार रुपया, ठीक है। तो हमारा फॉर्मूला आया total drawing into rate upon 100 into average time upon 12। At the end of each quarter what is the average time, 4.5, 810, that would be your answer. Irregular बोलता है तो उस पर्टिकुलर कंडीशन के अंदर आपको इंडिविजुअल महीने के हिसाब से ड्राइंग निकालनी पड़ेगी, जैसा कि हमने पिछली वीडियो के अंदर देखा था। भाई लोगों एक चीज का ध्यान रखें, ये है न्यूमेरिकल, इससे पहले होता है theory. You have to go for the theory and then come upon with the numerical, तभी आपको सारी चीजें समझ में आएगी। इस बुक से रिलेटेड और बाकी बुक से रिलेटेड अगर आपको वेट, कोई भी मिलता है क्वेश्चन तो आप उसको फटाफट से सॉल्व कर लो। Interest on drawing का अगली वीडियो में हम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल करेंगे और इसी प्रकार से आप थ्योरी न्यूमेरिकल थ्योरी न्यूमेरिकल करते करते, कौन थ्योरी न्यूमेरिकल नहीं, थ्योरी थ्योरी और न्यूमेरिकल करते हुए हम आगे बढ़ेंगे। तो चलिए भाई लोग, आपसे मिलते हैं अगली कक्षा के साथ। अगर अब तक आप लोग 12वीं खत्म करने वाले हो और सीए फाउंडेशन की तैयारी कर रहे हो तो इंडेक्स एजुकेशन का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें। हमारी सीए फाउंडेशन की क्लासेस भी वहां पर चल रही हैं, तो फटाफट से डाउनलोड कर लो, एनरोल कर लो हमारी सीए फाउंडेशन के बैच के अंदर। आपसे मिलेंगे अगली कक्षा के साथ। Till then guys, keep on watching, good night, bye bye, नमस्कार।